अधार को पैन नमबर से लिंक करने के बारे में सबसे बड़ी खबर ये है कि इसके लिए 30 जून अंतिम तारिक नहीं है बलकि एक जुलाई से पैन नमबर और अधार नमबर को लिंक करना अनिवारे हो जाएगा आयकर विभाग ने साफ किया है कि जो लोग एक जुलाई तक अपने आधार और पैन को लिंक नहीं कर पा रहे हैं उनके पास EITR में UIDAI की तरफ से उपलाद कराएगर नमबर को देने का विकल्प होगा और इसे आधार पैन की व्याद लिंकिंग माना जाएगा जिनके पास पैन नमबर पहले से हैं और आधार भी हैं उन्हें अब इन्हें जोड़ना होगा और ऐसे लोग जिनके पास पैन नमबर नहीं और वो अगर इसके लिए आवेदन करेंगे तो उन्हें फॉर्म में अपना आधार नमबर भी देना होगा एक जिलाई से आधार और पैन को लिंग करना अनिवारे बनाया जाने को लेकर इंकम टेक्स की तरफ से दिसूचना में कहा गया कि अगर ऐसा नहीं किया जाता तो स्वक्ति को दिया गया आधार अकाउंट नमबर निश्क्रे किया जाएगा एक जिलाई 2017 से कई अहम चीजों के लिए आधार देने को जुरूरी बना दिया गया ओनलाइन डिटरंस भरने को लेकर पासपर्ट बनवाने और स्कॉलर्शिप लेने तक के लिए आधार नमबर देना जुरूरी होगा हलाकि कई सरकारी योच्णों का फायदा 30 से तंबर तक बगयर अधार की भी मिलता रहेगा ब्यूरी फोर्ट एपियंग